शहरों को प्राकृतिक रूप से ठंडा रखने के लिए ज्यादा पेड लगाना और शहरी हरित क्षेत्रों का विस्तार करना जरूरी रणनीती है पेड छाया प्रदान करते हैं जिससे तापमान कम होता है और ज्यादा आरामदायक और तिकाउं वातावरन बनता है परावर्तक छट सामगरी इमारतों में गर्मी अवशोशन को काफी हद तक कम कर सकती है सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करके ये सामगरियां इमारत के अंदरूनी हिस्सों को ठंडा रखने में मदद करती हैं जिससे एर कंडीशनिंग और उर्जा की खपत की आवश्यता कम हो जाती है ग्रीन छटे न केवल सौंदर्य की दृष्टी से आकरशक होती हैं बलकि इंसुलेशन को भी बढ़ाती हैं वनस्पतियों से धकी ये छटे प्राकृतिक इंसुलेटर के रूप में कार्य करती हैं जो इमारतों को गर्मियों में थंडा और सर्दियों में गर्म रखती हैं उर्जा कुशल खिड़कियां सौर ताप को रोखने में महत्वपूर्ण भूमे का निभाती हैं गर्मी को कम करने के लिए डिजाइन की गई खिड़कियां लगाने से घर के मालिक और व्यवसाई कम इंदोर तापमान और कम शीतलन लागत का आनंद ले सकते हैं नई इमारतों के लिए रणनीतिक छायानकन और वेंटिलेशन जैसी निश्क्रिय शीतलन तक्नी के स्मार्ट डिजाइन विकल्प हैं ये विधिया अतिरिक्त उर्जा लागत के बिना स्थानों को ठंडा रखने के लिए प्राकृतिक वायू प्रवाह और छाया का लाब उठाती हैं शरम गर्मी के समय में कूलं सेंटर तक लोगों की पहुँच बढ़ाना कमजोर आबादी के लिए एक महत्वपूल्ण शरंस्थली प्रदान करता है ये केंद एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करते हैं जहां व्यक्ति अत्यधिक तापमान से बज सकते हैं और हाइड्रेशन और आराम प्राप्त कर सकते हैं सफेद रंग की सडकों और फुटपाथों के लाभूं के बारे में सामुदाईक जाग्रूपता बढ़ाने से गर्मी अवशोशन में उल्लेखनिय कमी आ सकती हैं ये सरल लेकिन प्रभावी उपाए सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करता है जिससे पारम परिक अंधेरे सत्थों की तुलना में आसपास का वातावरन अधिक कुशलता से थंडा होता है स्थानी या सरकारों को नए निर्मान के लिए गर्मी कम करने वाले नियम अपनाने के लिए प्रोथसाहित करने से यह सुनिश्चित हो सकता है कि इमारतों को गर्मी को कम से कम बनाए रखने के लिए डिजाइन किया गया है ऐसी नीतियों में परावर तक सामग्रियों और हरित छट के उपयोग को अनिवार्य किया जा सकता है जिससे शहरी जीवन यापन में वृद्धी होगी शहरी डिजाइन में कूलन तालाबों और जल सुविधाओं के उपयोग को बढ़ावा देने से न केवल परियावरन को सुन्दर बनाया जा सकता है बलकि परिवेश के तापमान को कम करने में भी मदद मिलती है ये सुविधाएं प्राकृतिक शीतलन प्रभाव प्रदान करती है और सामुदाइक संपर्ग के लिए केंद्र बिंदू हो सकती है सार्वजनिक परिवहन विकल्पों को बढ़ाने से वाहनों से होने वाले उत्सर्जन में कमी आती है जो शहरी गर्मी के लिए एक प्रमुक्ष कारण है सार्वजनिक परिवहन में सुधार और विस्तार करके शहर गर्मी द्वीब प्रभाव को कम कर सकते हैं और एक स्वच थंडा वातावरन को बड़ावा दे सकते हैं पारंपरिक जीवाश्म इंधन से उत्पन होने वाली गर्मी से निपटने के लिए अक्षाय उर्जास रोतों के विकास और उप्योग का समर्थन करना महत्वपूर्ण है सौर, पवन और जल्विद्यूत उर्जास्वाच अधिक तिकाव विकल्प प्रदान करते हैं जो परियावरनिये प्रभाव को काफी कम करते हैं स्थानिय जलवायू संतुलन बनाए रखने के लिए प्राकृतिक जल निकायों को सनरक्षित करना महत्वपूर्ण है जीले, नदिया और आरद्रभूमी प्राकृतिक शीतलन प्रणाली के रूप में कार्य करती हैं, तापमान को नियंतरित करती हैं और वन्यजीवों के लिए आवश्यक आवास प्रदान करती हैं, इस प्रकार पारिस्थितिक स्वास्थ्य और विविद्धा में योगदान द सकती हैं, जो ठंडे वातावरण में योगदान करते हैं, उर्जा कुशल उपकरनों का उप्योग करने और कार के उप्योग को कम करने जैसी सरल क्रियाएं महत्वपूर्ण अंतर ला सकती हैं, गर्मी के प्रती संबेदन शील बिल्डिंग कोड का विकास ये सुनिश्चित क करने के लिए आवश्यक है कि नए निर्मान बढ़ते तापमान से निपटने के लिए डिजाइन किये गए हैं, इन कोडों में उन सामगरियों और डिजाइनों को प्राथमिक्ता दी जानी चाहिए जो उर्जा गहन एर कंडीशनिंग पर निर्भर किये बिना स्वाभाविक रूप से इमारतों को ठंडा रखते हैं, सामुदाइक व्रिक्षा रोपन कार्यक्रमों का आयोजन जलवायू लचीलेपन के प्रती जिम्मेदारी और सामुविक कार्रवाई की भावना को बढ़ावा दे सकता है, पेर न केवल छाया प्रदान करते हैं, बलकि वायू की मगर सौंदर्य को बढ़ाते हैं, व्यवसायों को प्रोध्योगी की उन्नयन अपनाने के लिए प्रोधसाहन देने से उश्मा उद्सर्जन में उल्लेखनिया कमी आ सकती है, उन्नत तक्नीकी समाधान न केवल उर्जा दक्षता को बढ़ावा देते हैं, बलकि पर्यावरन ये स्थिर्ता लक्षियों के साथ भी संरेखित होते हैं, नवीन शीतलन प्रोध्योगिकियों और सामगरियों में अनुसंधान के लिए समर्थन महत्वपूर्ण है, नए समाधानों में निवेश करके, हम उर्जा के उप्योग को कम करते हुए गर्मी से निपटने के लिए अधिक प्रभावी तरीके विक्सित कर सकते हैं, शुष्क जलवायू में वाश्पीकरन कूलर के उप्योग को प्रोधसाहित करना शीतलन की एक कुशल और पर्यावरन अनुकूल विधी प्रदान करता है, ये प्रनालियां पानी के वाश्पीकरन का उप्योग करती हैं, जो म्यूनतम उर्जा खपत के साथ हवा के तापमान को काफी कम कर देती हैं, कारबन फुट्प्रिंट को कम करने के उद्देश्य से नीतियों के लिए अभियान चलाना वैश्विक तापमान वृद्धी के मूल कारण को संबोधित करता है, प्रभावी कानून से हरित को व्यापक रूप से अपनाया जा सकता है, जिससे अंतताह वैश्विक तापमान में कमी आएगी, सार्वजनिक स्थानों के डिजाइन को गर्मी कम करने वाली सुविधाओं जैसे की छायादार पैदल मार्ग और धूंद शीतलन प्रणाली के साथ बढ़ावा देना तक का राहत प्रदान करता है, ये डिजाइन न केवल पर्यावरन को ठंडा करते हैं बलकि शहरी जीवन को भी बहतर बनाते हैं, इस वीदियो को देखने के लिए लाखों धन्यवाद